नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चनल में S.O.L. ने अपने एन्वल मोड के स्टुडेंट का प्रोविजनल सेर्टिविगेट को अपनी वेबसाट पे रिलीज कर दिया है इस वीडियो में हम उसको डाउनलेड करना सीखेंगे इसके लिए आपको S.O.L. की वेबसाट पे आना है जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा आप वहाँ से भी ओपन कर सकते हैं उसके बाद आप स्क्रोल करके नीचे आएं कंटिन्यू टू वेबसाट पे क्लिक करें आपको इस तरीके का है यहां पर एरर शो होगा आप थोड़ा सा वेट करें उसको दुबारा से रिफ्रेश करें अपने पेज को इसके बाद आप स्टुडेंट्स पर क्लिक करें आप यहां देख पारेंगे आपके पास प्रोविजनल सेटिफिकेट का option आ रहा है आप इस पर क्लिक करें उसके बाद आपको यहां पर शेशिन करना 21 22 इसके बाद आप यहां पर एस्वेल रोल नंबर डालें इसके बाद आपको यहाँ पर अपना exam roll number डालना है जैसी आप view पर click करेंगे आपका provisional certificate इस तरह से download हो जाएगा यह provisional certificate मैंने आज ही download करा है आप देख पाएंगे इस पर date आ रहे हैं 6 November 2022 अब इसके बारे हम थोड़ा से जान लेते हैं आपका यह enrollment number होता है जैसे आप देख पा रहे हैंगे 17SOLNBAPRO यह आपका BA program के student का provisional certificate है और यहाँ पर आपका certificate number होता है आप यहाँ देखें यहाँ पर इनका roll number है यहाँ पर इनका नाम होता है यहाँ पर इनके fathers का नहीं है इनका admission जुलाई 17 में हुआ था जून 22 में इन्होंने अपनी graduation कम्लीट करी यह BA program का है annual mode का exam था इनका यहाँ पर इनका फिर roll number है examination roll number और यह आपका result declaration date अब बहुत से student कहते हैं कि सर हमें क्या S.O.L. character certificate प्रोवाइट करता है तो S.O.L. कोई भी character certificate प्रोवाइट नहीं करता बट हाँ इन्होंने अब जो नया आपका format प्रोविजनल certificate का उसमें इस तरीके से line mention कर रखी है जिसमें आपके character के बारे में उसमें line में लिखा होता है यह आपका S.O.L. का provisional certificate है अगर आपको डियू का provisional certificate चाहिए तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं जिसका link में description में डाल दूँगा आप उसको apply करें वो certificate आपकी mail पर आता है जिसके जो charge होता है वो 500 रूपीज होता है इसके लिए मैंने एक dedicated वीडियो बना रखी है आप पूरा उसको देख सकते हैं और अपना provisional certificate अप्लाई करके ले सकते हैं और जैसे बहुत से बच्चों ने इसमें graduation complete करी है तो आप मेरी वीडियो देख सकते हैं कि graduation के बाद आप कौन-कौन से documents आपको collect करने होते हैं उसका भी link में वीडियो के description में डाल दूँगा आप वहाँ से देख के अपने documents collect कर सकते हैं अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ share करें धन्यवाद